है हैलो फ्रेंज कैसे हैं आसमे लोग हां हो आप जो ठीक हूंगी स्वागता है सभी आप फुर्षिट से छी है व्व्लोग चैनल पर तो फ्रेंज अभी मैं यां पर थोड़ी सभाई कर रहे हूं एस यह पिल बीवी डुस्टिंग कर रहे हूं दूल थोड़ी बहुत इकटा हो जाती है उसी को मैं आपे क्लीन कर लोंगी और आज है रौनक की छुटी इद है कल तो उसी की दो दिन की छुटी है और घरीब मैं आपे बैट से चेंज कर दोंगी एक दो दिन से बैट से चेंज नहीं की थी मेले तो अभी मैं आपे कर रही हूँ और थोड़ी सी सुब्से विकनेस लग रही थी और जुकाम भी था कल परसों से तो कल थोड़ा से जुकाम मेरा बढ़ गया था और फिर आज थोड़ा सा बुखार टाइप का लग रहा था तो मैंने सुचा कि ऐसे हलका फुल का लग र कर लोंगी और आज मैं फिर कपड़े ने धोरी हूं क्योंकि थोड़ी थकान टैप की लग रही थी और ज्यादा जो जो में में काम है वही मैं कल लोंगी यह लड़की ने सुबह से दिमाग कर आपके कर रखा है अभी भी नहीं बोलना मैंसे क्या हो गया है बताओ क्यों स्क क्यों stimulation अचब क्यों जाना है आज चुटी हैं मैं कैसे पिस दो महां तो लॉठ लगाऊगा गेट बंद होगा तो मैं कैसे स्कुल बेहतराँ है मैं लोग झाल मैं हम लोगो सका है स्कूल खुलने को आपको स्कूल जाना पसंद है तो घर पे रहो आज गर पे रहो ना मज़े करो तो स्कूल में अच्छा लगता है आपको गर पे नहीं लगता है ये तो अलगी बात है तुम्हारी तो चलो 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 आओ खेलेंगे हम लोग मैं भी खेलू साथी कि एख यह कौन बात हो यह आपकी इस यह इसको में सुपह से समझा रही हूँ कि आज चुटी है आज इंज़ाए करो लेकिन ईब लेए कि नए रहे बाण जो प्लीज इता देखो मांजो और बिल्स को अरे बेटा चुटी है चुटी चुटी इते इनज़ाएः करते है खेलते हैं, पढ़ाई भी कर लेना, ठीक, इस्कूल में लॉक लगा होगा, तो मैं आपको, तो वहाँ बंद है, न स्कूल, तो बंद है, मैं आपको कैसे छोड़ा हूँ, बताओ, यह नहीं माननी का हूँ, ऐसे, अच्छा ठीक है, अभी, मैं आपके साथ खेलूंगी, फिर मा अभी मैं यहाँ पे क्लीन कर रही हूँ, थोड़ा से जाड़ो लगा लूँगी, और बाकी कमरे में तो मैंने सुबह ही कल लिया था, तो यहीं अभी रह गया था, क्योंकि रौनक थोड़ी दीर तक सोय हुआ था, तो मैंने यहाँ पे जाड़ो नहीं लगाया, पंखा वग जाओगा, तो मैंने बोला तो असको की छुटी है आज, तो कैसे मैं भीज देती, तो वो बार बार स्कूल जाने की जित कर रहा था, उसको वहीं अच्छा लगता है, मैं यहाँ पे अभी अपना फीवर चेक कर रही हूँ, तो मैंने देखा कि आप लोगों के साँ सेयर कर ल लगा लिया है मुपे, और अभी देखते कितना बुखार है, तो 101 बुखार यहाँ पे दिखा रहा था, 101 बुखार था, बहुत ज़्यादा मतलब लग रहा था, गरमाहा टाइप की, तो मैंने इन से दवाई तो मंगा ली थी, और यहाँ पे थोड़े कपड़े थे कलके, ज करता है, लेकिन अगर रैष्ट भी करो, तो कितना देर करो, फिर अच्छा भी नहीं लगता है, कि बहुत देर तक हम लोग रैष्ट कर रहे हैं, और सब काम पड़े हुए हैं, तो फिर यह सब काम भी करना ही पड़ता है, और तो थोड़ा फीवर था, तो मैंने इनको बोल यह लेने गए थे, तो मैंने अभी दवाई होई, कुछ भी नहीं खाई थी, थोड़ा काम वाम कर रहे थी, और नास्ता भी सब का होई गया था, तो यहां पर बरतन दो के, जो है, मैंने थोड़ा गैंस भी क्लीन कर लिया था, यहां पर थोड़े बरतन होगे थे, क्योंकि अभी मैंने सुभे से बरतनी नहीं दोए थे, क्योंकि थोड़े भी बरतन होते थे, तो मैं उस्सी समय क्लीन कर लेती हूँ, लेकिन थोड़ा मन नहीं हो रहा था, लेकिन, तब भी, फिर मैंने थोड़े से खटा हो जाएंगे, तब धो लूँगी, फिर बार बार ऐसे तो जब मेरी थोड़ी से तब रसाही लग रही थी तो उस टाइम में काम कर ले दी और थोड़े टाइम में बैटी भी थी अभी यहां पे मैं बरतन को वास कर लूँगी चाय के नास देखें यह सभी बरतन इकटा हो गए थे और फिर अभी दोती भी नहीं तो फिर और ज़्य यह दवाई ले आए थे तो अभी मैं आपे दवाई खा लूँगी और क्यूंकि फिर दवा भी खानी जरूरी रहती है कब तक नखाऊ और बहुत तेज बुखार लग रहा था तो दवा तो जरूरी खानी थी तो यह दवा लिया थी और दो तिन दवा थी इसमें एक साहदी पेरसेटमॉल की भी थी तो यह तो बुखार में खाई जाती है साहद डोलो थी क्योंकि यही तो बुखार में जदा यूस की जाती है और इसके पीछे नाम भी कट हो गया तो तो इसमें नाम भी नहीं दिख रहा था इसी विज़े से फिर मैंने देखा भी नहीं जदा और यहां पर मैंने दवाई निकाल ली है इनको मैं खालूंगी और दो तिन खुरा कोर रही थी तो वह भी मैं बाद में खालूंगी अभी मैं आगई हू किचिन में और यहां पर आटा मार रहा हूं उसके बाद फेर मैं रोटी बनाओंगी और सब्जी भी वनानी मुझे तो आलो की सब्जी में बना दूंगी तो अभी मैं आज डाल चावल कुछ भी नहीं बना रही हूं बैस रोटी सब्जी में बना तो फ्रेस से निकाल लिया थे मैंने और दूद भी बॉइल करने के लिए रख दिया था और यहां पर मैं अभी आटा माल लूँगी आटा मैंने गूत लिया है और यहां पर बना रही हूं रोटी है हुए और फिर और उसके बाद आलु की आसह़ी बनाऊंगा ज्रॉटी है कि महिं झालु यहां पर दूद की में कैसरोल में रख लूँगी फिर उसके बाद मैं सबजी बनाऊंगी और राना को भी मैंने समझा दिया था तो थोड़ा सा मान गया था फ़र्स टाइम जब स्कूल गया था तो पहले भी बोल ला था कि मुझे स्कूल ही जाना पसंद है वहाँ अच्छा लगता है तो संडे रहता तो संडे को भी बोलता था कि आज संडे क्यों है किसने संडे किया है मुझे स्कूल जाना है तो वही अभी आजकल चुटी तो वही बोल ला था और यहाँ पे मैंने मसाला भून लिया था और आलू मैंने काट लिये थे पानी में डूबो के रखे थे क्योंकि जो है आलू का कलर ना चेंज हो जाए बहार अगर बिना पानी के रखते तो और इसमें मैं आलू डाल दूँगी मसाला अच्छे से मैंने भून लिया था तब ही फिर मैं आलू डाल रही थी और फिर इसमें पानी डाल के मैं कूकर बंद कर दूँगी सीटी लगने के लिए एक बार अच्छे से चला लूँगी और फिर कूकर बंद करके रख दूँगी मैं तबित कराम में मन तो नहीं करता है कोई काम करने का लेकिन फिर अगर बैटे पी रहो तो कितनी देर तक रेश्ट करो और फिर वैसे बोरियत भी लगने लगती है और अच्छा मिन लगता है कि घर का सारा काम पड़ा हुआ है और खाना भी बनाना है ये भी करना है वो भी करना फिर ब़कारो हो चाहे कुछ भी हो क्योंकि फिर सारे काम भी रहते हैं और खाना आना यह सब रहता है तो बाद में तो वह हमी पर आता है सारा Όicide करेंगे तो फिर खाल तो फिर जब सभित सीयोगी तो फिर बात में भी करना नहीं पड़े def 일단 बहुत जीचे है इसी विज़े से जो जो छोटी मोटी काम होते वो मैंने बटा लेती हूं और यहां पर मैं भी रॉनक को पढ़ा रही हूं क्योंकि अभी छुटी तो है और इसकी पढ़ाई थोड़े भूल ना चाहे इसलिए रोज पढ़ाई तो रोजी घरानी पढ़ती है तो बीच में ग से मैं बोल देती थी कि तुम्हारा हुंबर के है तुम खुदी कर लो अपना तो वो अकेले करता और पता नहीं कुछ गलत भी कर लेता और इसको ऐसे मीनिंग भी नहीं मालूम चल पाती तो उसको जो भी हुंबर काता है रहता है उसकी मैं मीनिंग भी बताती रहती हूं और गर और कोचिंग में थोड़ा सा ध्यान दिया जाए तो थोड़ा अच्छा रहता है उनकी पढ़ाई के लिए तो यहीं पर रौना का भी हूंवर्ग कर रहा है और उसने वह वहूंवर्ग कर लिया था और यहां पर मैं अभी इसको कोचिंग का उमवर का करवा रही थी तो यहाँ पर जो कोचिंग से इसको उमवर के मिला था वो इसने कल लिया था तो फ्रेंड्स आज के व्लॉग में इतने ही मैं मिलती हूं नेक्ट व्लॉग में तब तक के लिए बाई बाई टेक केर